हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा Marathi का चैप्टर 2 करने वाले हैं, जिसका नाम है Majha Anubhav। ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा hindi में, इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक ज़रूर देखना। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो, प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिलते रहे। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन, अगर वहाँ नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे छठी क्लास के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो देखो यहाँ पे हमारे चैप्टर का नाम क्या है, Majha Anubhav। माझा मतलब क्या, मेरा, अनुभव मतलब क्या, एक्सपीरियंस, मतलब कि मेरा एक्सपीरियंस। ठीक है, तो इसमें देखते हैं किस एक्सपीरियंस की बात हो रही है, किस अनुभव की बात हो रही है, वो हमें इस चैप्टर में मालूम पड़ेगा। ठीक है, देखो मैं आपको बताता हूँ, दो बच्चे लोग रहते हैं जो अपने मामा के घर पे जाते हैं, ठीक है, छुट्टियों में। तो अपने मामा के घर पे कैसे वो इंजॉय करते हैं, क्या-क्या करते हैं, वो सब अनुभव उन्होंने इस चैप्टर में बताया है। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। वार्षिक परीक्षा संपली। देखो परीक्षा मतलब एग्जाम, संपली मतलब खत्म होना। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, यहाँ बोल रहे हैं कि जो साल की हमारी परीक्षा थी, जो एग्जाम था, वो खत्म हुआ। मी आणि रीमा घरी आलो। मी कौन, देखो मी मतलब ये जो बच्चा है ना ये, ठीक है, ये अपने आप को बोला है कि मी आणि रीमा, रीमा कौन, जो इसकी बहन है ये। तो बच्चा क्या बोला है कि मी आणि रीमा घरी आलो, मतलब मैं और रीमा अब घर आए एग्जाम देके। जब एग्जाम का आखिरी दिन था, हमने उस दिन एग्जाम दिया, उसके बाद अपने घर आए। अब आगे क्या है, घरी पोचताच आईने सांगितले, उद्या आपल्याला आगगाडीने मामाच्या गावाला जायचे आहे। अभी देखो यहाँ पर पोचताच मतलब क्या, पहुंचना, सांगितले मतलब क्या, बोलना, आई मतलब क्या आपको मालूम है, आई मतलब मम्मी, उद्या मतलब क्या, टुमारो, या तो आप बोल सकते हो कल, आगगाडीने मतलब क्या आप बोल सकते हो ट्रेन, मामाचे का मतलब क्या आपको मालूम है, मामा जो मम्मी के भाई रहते हैं वो, गावाला मतलब गांव। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जैसे ही, अब देखो ये, ये जो बच्चा है ये क्या बोल रहा है कि जब हम घर पहुंचे तब हमारी मम्मी ने हमें बोला कि कल हम अपने मामा के घर जाने वाले हैं ट्रेन से। ठीक है, रीमा ने आनंदाने उड्या मारल्या। देखो यहाँ पे आनंदाने मतलब क्या, एकदम खुशी से, उड्या, उड्या मारल्या मतलब क्या, उछलना। तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, ये बच्चा बोल रहा है कि जो रीमा थी मेरी बहन, वो खुशी से एकदम उछल पड़ी जब उसने सुना कि मामा के घर हम जाने वाले हैं। ठीक है, पायातले पैंजण छुमछुम वाजवत ती घरभर फिरली। देखो यहाँ पे पायातले मतलब क्या, पैर में, पैंजण मतलब क्या, आप बोलते हो घुंघरू बोलते हो ना, पायल वो, ठीक है। छुमछुम मतलब क्या, जो घुंघरू की आवाज आती है छुमछुम। वाजवत मतलब क्या, बजाना, घर भर मतलब क्या, पूरे घर, फिरना मतलब क्या, फिरली मतलब क्या, फिरना पूरे घर में। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं, अब देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि जो मेरी बहन रीमा थी वो खुशी से उछल पड़ी और उसके बाद उसने जो पैर में पायल पहना था वो पहन के पूरे घर पायल बजाते हुए, छुम छुम बजाते हुए पूरे घर घूमी, इतनी ज़्यादा खुश हो गई थी। ठीक है, अब आगे देखते क्या है।
मामाच्या गावाला जाण्यासाठी आम्ही सकाळी निघालो। देखो यहाँ पे सकाळी मतलब क्या, मॉर्निंग, सुबह, ठीक है। तो देखो ये बच्चा क्या बोल रहा है कि मामा के घर जाने के लिए हम सुबह सुबह निकले। निघालो मतलब निकलना। आगगाडीत बसलो। क्या बोल रहा है बच्चा, हम आग गाड़ी में बैठे, मतलब ट्रेन में बैठे। यहाँ पे आप देख सकते हो ये ट्रेन है, उसमें देखो मम्मी और वो बच्चा और उसकी बहन रीमा बैठी है, ठीक है। तो आगे क्या है, आगगाडी, सॉरी आगगाडी झुकझुक करत चालली होती। देखो क्या, देखो जो ट्रेन चलती है छुक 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 आवाज आती है ना, वही यहाँ पे बोला झुक झुक, ठीक है। तो बच्चा क्या बोल रहा है कि जो आग गाड़ी थी, जो ट्रेन थी जिसमें हम बैठे थे, वो छुक छुक करते हुए, झुक झुक करते हुए चली। खिडकीत बसलेल्या रीमाचे केस भुरभुर उडत होते। देखो यहाँ पर खिड़की, खिड़की मतलब आपको मालूम है, मतलब खिड़की पर जो ट्रेन की खिड़की रहती है वो, बसलेल्या मतलब बैठना, केस मतलब क्या होता है, बाल, ठीक है। बाल को हम Marathi में केस बोलते हैं, जो सर पे हमारे बाल रहते हैं वो, ठीक है। उड़त मतलब क्या, उड़ना। तो देखो अब वो बच्चा क्या बोल रहा है कि खिड़की पे रीमा बैठी थी तो उसके बाल भुरभुर उड़ रहे थे, मतलब हवा से उड़ रहे थे उसके बाल, ठीक है। अब आगे क्या है, खिडकीतून, सॉरी, खिडकीतून येणाऱ्या उन्हामुळे तिचे डोळे लुकलुकत होते। देखो यहाँ पे उन्हामुळे मतलब आप क्या बोल सकते हो, उन्हामुळे मतलब कि जो सूरज की रोशनी रहती है, सनरेज, ठीक है। डोळे मतलब क्या, आंख, लुकलुकत मतलब क्या, लुकलुकत मतलब चमकना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि खिड़की से जो सूरज की रोशनी आ रही थी उसकी वजह से रीमा की जो आंख है वो लुकलुकत होती, मतलब चमक रही थी, ठीक है। तिचा चेहरा प्रसन्न दिसत होता। चेहरा मतलब क्या, फेस, प्रसन्न मतलब आप बोल सकते हो खुश, ओके, आनंद। यहाँ पे आप देखो वो बच्चा क्या बोल रहा है, और जो रीमा थी उसका चेहरा, उसका फेस एकदम हंसी खुशी, एकदम आनंद वाला दिख रहा था। यहाँ पे देख सकते हो रीमा खिड़की पे बैठी है, हवा से उसके बाल उड़ रहे थे और जो ये खिड़की से सूरज की रोशनी आ रही थी उसकी वजह से उसकी आंख भी चमक रही थी, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, आई वा, आई वाचत असलेल्या पुस्तकाची पाने हवेने फडफडत होती। देखो यहाँ पर आई मतलब क्या है, मम्मी, वाचत मतलब क्या है, यहाँ पे आप बोल सकते हो पढ़ना, रीड करना। अ, पुस्तकाची मतलब पुस्तक मतलब क्या, बुक, पाने मतलब क्या, पेजेस, यहाँ पे हवेने मतलब क्या, हवा से, फड़फड़त। यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं कि आई मम्मी जो बुक पढ़ रही थी उसके पेज जो है हवा से फड़फड़ हो रहे थे, मतलब हवा से कैसे ऐसे, अ, बंद हो रहे थे और खुल रहे थे, जो आई ने बुक हाथ में लिया था। कैसे अब, अब, अ, हवा चलती है, आप वहां पे बुक लेके खड़े हो, कैसे उसके पेजेस से फड़-, फड़फड़ाने लगते हैं। तो वही बोल रहा है बच्चा कि हवे से जो आई ने बुक लिया था पढ़ने के लिए वो फड़फड़ फड़फड़ उसके पेज हो रहे थे। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं।
ती वाचनात तल्लीन झाली होती। देखो वाचनात मतलब क्या? मतलब कि पढ़ना, रीड करना, ठीक है। तल्लीन मतलब क्या? एकदम खो जाना। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है बच्चा कि जो आई थी, जो मम्मी थी, वो बुक पढ़ने में एकदम खो गई थी। मी खिडकीतून बाहेर पाहू लागलो। देखो यहाँ पे खिडकीतून मतलब क्या? खिड़की से, पाहू मतलब क्या? देखना। तो देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि मैं खिड़की से बाहर देखने लगा। थंडगार वाऱ्याच्या झुळका अंगावर झेलू लागलो। देखो थंडगार मतलब क्या? ठंडा। वाऱ्याच्या झुळका मतलब क्या? मतलब कि आ, हवा का झोंका, ठीक है। अंगावर मतलब क्या? आप बोलते हो शरीर, अंग मतलब शरीर। तो यहाँ पे देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि जैसे ही मैंने खिड़की के बाहर देखा, देखने लगा, तभी एक ठंडी हवा का झोंका मेरे शरीर पर आकर लगा, ठीक है। कैसे आप देखो खिड़की से बाहर देखते हो ट्रेन में अगर ठंडी ठंडी हवा चलती है आपके शरीर पे आती है, वही यहाँ पे ये बच्चा बोल रहा है। चलो अभी आगे देखते हैं। आगे अभी देखो यहाँ पे क्या है, तेवढ्यात माझे लक्ष माझ्यावर शेजारी बसलेल्या मावशीकडे गेले। देखो तेवढ्यात मतलब क्या? तभी। लक्ष मतलब क्या? ध्यान। शेजारी मतलब क्या आप बोल सकते हो बाजू में, और बसलेल्या मतलब क्या? बैठी हुई। मावशीकडे, मावशी मतलब क्या? आंटी आप बोल सकते हो, ठीक है। तो देखो ये बच्चा क्या बोल रहा है कि तभी मेरा ध्यान मेरे बाजू में बैठी हुई आंटी के पास गया, आंटी पर गया। देखो यहाँ पे बाजू में जो आंटी बैठी है ये वो आंटी है, इस पर उस बच्चे का ध्यान गया। ओके, अब देखो आगे क्या है, त्यांच्या मांडीवर बसलेले छोटेसे बाळ माझ्याकडे पाहून खुदकन हसले। देखो यहाँ पर क्या है, मांडीवर मतलब क्या? गोद आप बोल सकते हो, बसलेले मतलब बैठा हुआ, बाळ मतलब बच्चा आप बोल सकते हो, आ, पाहून मतलब क्या? देखना, हसले मतलब क्या? हंसना। तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं बच्चा, क्या बोल रहा है कि उस आंटी के गोद में एक बच्चा बैठा था जो मुझे देखकर हंसने लगा। मी बाळाला मांडीवर घेतले। अब देखो मांडीवर मतलब क्या? गोद में, ठीक है। तो अब देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि मैंने उस बच्चे को अपनी गोद में ले लिया। ती खिडकीतून पडणारी झाडे टुकटुक पाहू लागले। देखो यहाँ पे क्या है, खिडकीतून मतलब क्या? खिड़की, खिड़की से, पडणारी मतलब क्या? पड़ने वाले, झाड़े मतलब क्या? पेड़, पाहू मतलब क्या? देखना। अब देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि जो छोटे से बच्चे को मैंने गोद में लिया था वो खिड़की से जितने भी आने वाले पेड़ दिख रहे थे वो उनको टुक टुक देखने लगा। पाहता पाहता ते गाढ झोपले। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे अभी कि पाहता पाहता मतलब देखते देखते वो एकदम गहरी नींद में चला गया। झोपले मतलब सोना। वो बच्चा जो था, छोटा बच्चा, वो बाहर जो झाड़ थे उसको देखते देखते एकदम गहरी नींद में सो गया। स्टेशनवर बैलगाडी घेऊन मामा आला होता। देखो बैलगाड़ी मतलब आपको मालूम है, जो गांव में देखा होगा आपने, बैल के पीछे ऐसे एक कार्ट बांधते हैं और उसको चलाते हैं, उसी को बैलगाड़ी बोलते हैं। ओके, तो देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि स्टेशन पर हमारे मामा हमें बैलगाड़ी से लेने आए थे। रीमाने पळत पळत मामाला गाठले। देखो पळत पळत मतलब क्या, एकदम भागते भागते जल्दी जल्दी।
तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहे हैं कि जो रीमा थी, बच्चा बोल रहा है जो मेरी बहन रीमा थी वो भागते भागते मामा के पास गई। आम्ही बैलगाडीत बसलो। अब बच्चा क्या बोल रहा है कि हम बैलगाड़ी पर बैठे। बैलांच्या गाड्यातील घुंगरू माळा खुड़खुड़ वाजत होत्या। देखो यहाँ पे गाड्यातील मतलब क्या, मतलब गले में, ठीक है, गले में घुंघरू माला मतलब क्या, देखो आपने देखा होगा ना बैल के गले में एक घुंघरू, एक बेल लगाकर ग-, गले में बांधते हैं, उसी को यहाँ पे घुंघरू माला बोला है। खुड़खुड़ मतलब कि उस घुंघरू माला से खुड़खुड़ आवाज आ रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो बैल के गले में घुंघरू माला बंधी हुई थी उसमें से खुड़खुड़ आवाज आ रही थी, ठीक है। बैलगाडीच्या चाकांचा खड़खड़ आवाज तालात येत होता। देखो अब क्या बच्चा बोल रहा है कि बैलगाड़ी का जो चाक, चक्का था, मतलब कि जो व्हील था, उसमें से खड़खड़ आवाज आ रही थी चलते हुए। ओके, आम्ही घराच्या रस्त्याला लागलो। अब देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि उसके बाद हम जो घर का रास्ता, जो रास्ता घर को जाता था, उस पर हम अब आ गए, अब हम घर के रास्ते पर चले उस बैलगाड़ी से। ओके, आगे क्या है, तोवर सायंकाळी वेळ झाली होती। देखो तोवर मतलब क्या है, तब तक सायंकाळची मतलब क्या, सायंकाळची मतलब क्या, आप बोल सकते हो शाम का समय, ठीक है। अब बच्चा क्या बोल रहा है कि तब तक शाम का समय हो गया था। पानांची सडसड, नदीच्या पाण्याची खडखड ऐकू येऊ लागली। देखो यहाँ पे पानाची सड़सड़ मतलब क्या, देखो यहाँ पे मतलब कि पेड़ के जो पत्ते हैं उसके सड़सड़, नदीच्या पाण्याची खड़खड़ मतलब कि नदी के पानी, पानी की खड़खड़ हमको सुनाई दे रही थी, क्योंकि वो गांव था, गांव में कैसे एकदम बहुत सारे झाड़ रहते हैं, नदी रहती है, अ, तो वही बच्चा बोले जब हम जा रहे थे तो हमें झाड़ के पत्ते की सड़सड़ और नदी के पानी की खड़खड़ अच्छे से सुनाई दे रही थी, ठीक है। झाड, अ, झाडीतील पक्ष्यांची किलबिल, शेतात चरणाऱ्या गायीचे हंबरणे, बकऱ्याचे बेबे हे सारे वातावरणात मिस-, मिसळून गेले होते। देखो यहाँ पे अब क्या बच्चा बोल रहा है कि झ-, देखो पक्षी मतलब क्या, अब बोल-, पक्षी मतलब आपको मालूम है चिड़िया जो रहती है वो, ठीक है। किलबिल मतलब क्या, जो पक्षी की जो आवाज़ रहती है वो किलबिल, मतलब जो पक्षी लोग आवाज़ निकालते हैं वो। शेतात मतलब क्या, खेत। चरणाऱ्या मतलब क्या, चरना कौन, गाय, गाय जो चरती है उसको बोला गया है, जो घास फूस ये सब गाय खाती है तो उसको क्या बोलते हैं, चरना। वो हम्बरने मतलब क्या, जो गाय आवाज़ निकालती है। ओके, बकरियांचे बेबे, देखो बकरी जो आवाज़ निकालती है ऐसे बे बे आवाज़ निकालती है ना, वो यहाँ पे बोला है, ठीक है। वातावरण मतलब क्या, एटमॉस्फेयर, मिसळून मतलब मिक्स होना। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि झाड़ पर जो पक्षी बैठे थे उनकी किलबिल और खेत में जो गाय लोग चर रही थी उनकी आवाज़ जो है वो, और बकरी लोग की जो आवाज़ है मेमे की बेबे की, वो, ये सारी आवाज़ें वातावरण में एटमॉस्फेयर में मिक्स हो गई थी, सब कुछ हमें सुनाई दे रहा था, ठीक है। अब आगे क्या है, आगे देखो यहाँ पे क्या है, शेतातील पिके वाऱ्यावर मंद मंद डुलत होती। देखो पिके मतलब क्या, क्रॉप्स, जो खेत में फसल रहती है वो। मंद मंद मतलब क्या, अब उसको धीरे धीरे, ठीक है। वाऱ्या मतलब क्या, हवा। डुलत मतलब क्या, हिलना। क्या यहाँ पे बोल रहे हैं कि खेत में जो फसल थी, जो क्रॉप्स थे, वो हवे से एकदम धीरे धीरे हल्के हल्के हिल रहे थे, ठीक है। अब आगे क्या है, मन आनंदाने थुई थुई नाचत होते। अब देखो यहाँ पे आनंदाने मतलब क्या, खुशी से, नाचत मतलब क्या, नाचना आपको पता है। अब देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि ये सब चीज़ें देखकर, ये सारी चीज़ें देखकर नेचर की, अब जो मेरा मन है वो थुई थुई नाच रहा था, एकदम आनंद से, खुशी से एकदम नाच रहा था मेरा मन, ठीक है। आगे चलो, अब आगे क्या है, घरी येताच तोंडभर हसून मामीने आमचे स्वागत केले। देखो येताच मतलब क्या, घरी येताच मतलब क्या, घर पहुंचने पर, तोंडभर हसून मतलब क्या, मन भर हंसना, एकदम बड़ी सी स्माइल देना, ठीक है। स्वागत, स्वागत मतलब आपको क्या मालूम है, मतलब वेलकम। तो यहाँ पर क्या बोले कि जैसे ही हम घर पहुंचे, मामी ने एकदम बड़ी सी स्माइल देकर एकदम मन भर के हंसकर हमारा स्वागत किया, हमारा वेलकम किया। मामाची मुले राजू अन चिमी आमचीच वाट पाहत होती। देखो माम, मामाची मुले मतलब कि मामा के जो बच्चे थे, जो उनके बच्चे थे वो, उनका नाम क्या था, राजू और चिमी। वाट मतलब क्या, इंतजार आप बोल सकते हो, राह आप बोल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है बच्चा कि जो मामा के बेटे, जो मामा के बच्चे थे राजू और चिमी, ये दोनों हम, हम लोग की राह देख रहे थे, हम लोग का इंतजार कर रहे थे। आम्ही एकमेकांना कडकडून भेटलो। देखो एकमेकांना मतलब क्या, एक दूसरे से, कडकडून भेटलो मतलब क्या, एकदम प्यार से मिलना, गले लगाना आप बोल सकते हो। तो देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि हम लोग एक दूसरे से एकदम प्यार से मिले, एक दूसरे को गले लगाए प्यार से। आजी हळूहळू चालत काठी टेकवत टेकवत आमच्या जवळ आली। देखो आजी मतलब क्या, आप बोल सकते हो दादी। काठी, देखो हळू हळू मतलब क्या, धीरे धीरे। काठी टेकवत मतलब काठी मतलब क्या, आप बोल सकते हो लाठी बोलते हैं ना, जो बूढ़े लोग जो लाठी लेके चलते हैं वो स्टिक, ठीक है। टेकवत मतलब क्या, टेकना। आमच्या जवळ मतलब क्या, हमारे पास। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो आजी थी, जो दादी थी, वो धीरे धीरे अपनी जो छड़ी थी उसकी मदद से उसको टेकते टेकते हमारे पास चलकर आई। आम्ही आजीला बिलगलो। देखो आजी मतलब क्या, आपको मैंने बताया है क्या, दादी। बिलगलो मतलब क्या, मतलब कि सम्मान से खड़े होना, ठीक है, एकदम सम्मान, एकदम रिस्पेक्ट में खड़े होना। तो ये बच्चा क्या बोल रहा है कि हम लोग आजी के पास गए और एकदम सम्मान से खड़े हुए, ठीक है। आगे क्या है, तिने आम्हाला जवळ घेतले। आम्हाला मतलब क्या, हमें, जवळ मतलब क्या, पास में। तो यहाँ पे अब क्या बोल रहे हैं, क्या बोल रहा है बच्चा कि आजी ने क्या किया, दादी ने क्या किया, हम लोग को अपने पास और लिया, मतलब आजी ने हम लोग को पकड़कर अपने पास लिया।
आमच्या डोक्यावरून तोंडावरून हात फिरवला। देखो यहाँ पर डोक्या मतलब क्या, आप बोल सकते हो सर, ठीक है। तोंडा मतलब क्या आप बोल सकते हो फेस, ओके। फिरवला मतलब क्या आपको मालूम है फिराना। तो यहाँ पे क्या बोला कि जो आजी थी, जो दादी थी, उन्होंने हमारे सर पर और हमारे फेस पर प्यार से हाथ फिराया। तिच्या हाताचा थरथरणारा स्पर्श खूप प्रेमळ अन बोल बोलका होता। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, देखो थरथराना मतलब क्या है, जो बूढ़े लोग हाथ रहते हैं, जो बूढ़े लोग का हाथ रहते हैं कैसे कांपते रहता है ना, थोड़ा हल्का हल्का ऐसे कांपते रहता है, वो यहाँ पे बोला है, ओके। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, को बोल रहे हैं बच्चा कि जो आजी थी जब वो अपने इसे कांपते हुए हाथ से हमें प्रेम कर रही थी, तब वो हमें मालूम पड़ रहा था कि वो कितने प्यार से अपना हाथ हमारे ऊपर फेर रही है। आम्हाला खूप गहिवरून आले। देखो बच्चा क्या बोल रहा है कि हम लोग को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, बहुत ही ज़्यादा आनंद आया जब आजी ऐसे हमारे साथ कर रही थी, ओके। अब आगे क्या है, दुसऱ्या दिवसापासून नुसती धमाल। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, धमाल मतलब क्या बोल सकते हो, धमाल मचाना मतलब मजे करना, ओके। दूसरा मतलब क्या, दूसरा। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं देखो कि दूसरे दिन से अब ये जो बच्चा बोल रहा है कि अब हम लोग धमाल करने लगे, मतलब मजे करने लगे, ठीक है। तो देखो उन्होंने क्या क्या मजे किए, क्या क्या मस्ती किया, वो आगे बताया है। पहले क्या है देखो, विहिरीवर पोहायला जाने। देखो विहिरीवर मतलब क्या, अब उसको कुआं, पोहायला मतलब क्या, स्विमिंग करना, तैरना। तो देखो पहले उन्होंने ये लोग जो ये बच्चा है क्या बोल रहा है, पहले हम कहाँ गए, पहले हम कुएं में स्विमिंग करने गए। शेत शेतात बागडणे, बागडणे मतलब आप बोल सकते हो खेलना कूदना, ठीक है। शेत शेतात मतलब क्या, खेत में। तो ये बच्चा क्या बोला, और हमने क्या किया, हम खेत में खेले कूदे। आंब्याच्या झाडावर चढून कैऱ्या, पाडाचा आंबा तोडून खाणे। और देखो आ, देखो आंब्याच्या झाड़ा मतलब क्या, आम का जो पेड़ रहता है वो, ठीक है। चढ़ून मतलब क्या, चढ़ना, कैरिया मतलब क्या, जो कच्चा आम रहता है कैरी वो। और पाडाचा आंबा मतलब क्या, जो आ, जो आम पका अच्छे से पका नहीं रहता है, पका हुआ रहता है लेकिन एकदम अच्छे से नहीं पका रहता है, ठीक है, उसको बोलते हैं हम पाडाचा आंबा, ठीक है। खाने मतलब खाना। तो यहाँ पे और बच्चे क्या बोले, हमने क्या किया, हम आम के झाड़ पर, आम के पेड़ पर चढ़े, उस पे से कैरी तोड़ा और जो आ, आम था जो पूरा पका हुआ नहीं था उसे भी हम तोड़ के खाए, ठीक है। कैरी और जो अच्छे से पका हुआ आम नहीं था उसको हम तोड़ के खाए। और क्या किया ये लोग ने, बैलगाडीतून मामा बरोबर फेरफटका मारने मारने। तो देखो बैलगाडीतून मतलब क्या, बैलगाड़ी आपको मालूम है जिसमें बैल और पीछे कार्ट रहती है, वो बैलगाड़ी। मामा बरोबर मतलब मामा के साथ फेरफटका मारने मतलब क्या, घूमना, या आप बोल सकते हो सैर करना, ठीक है। तो और ये बच्चा क्या बोल रहा है, हाँ हम लोग बैलगाड़ी पर बैठ के मामा के साथ इधर उधर की सैर कर रहे थे, हम घूम रहे थे। आज शेतावर तर उद्या आमराईत मामा बरोबर फिरायला जाने।
बच्चा क्या बोला है कि आज हम लोग खेत में घूम रहे थे और दूसरे दिन, देखो उद्या मतलब दूसरे दिन, और क्या बोला है, दूसरे दिन हम आम के, आमराईत मतलब क्या, आम की बाग, जहाँ पे आम के पेड़ बहुत सारे रहते हैं वो। तो बच्चा क्या बोला कि आज हम लोग खेत में घूम रहे थे और उसके दूसरे दिन हम आमराईत मतलब आम के बाग में मामा के साथ घूम रहे थे। रोज मजाच केला। और बच्चा क्या बोल रहा है कि रोज, हर रोज हमने मजे किया। हमारी जो गर्मी की छुट्टी थी, जो वैकेशन था, उसके हर रोज हर एक दिन हमने बहुत मजे किए, बहुत ज़्यादा मस्ती किया। अब आगे क्या है, आमची सुट्टी कधी संपली ते आम्हाला समजलेच नाही। देखो आमची मतलब हमारी, सुट्टी मतलब क्या, हॉलीडे, कधी मतलब कभी, संपली मतलब खत्म होना बोल, बोल, बोल सकते हो, पूरा होना। आम्हाला मतलब हमें, समजलेच मतलब समझा, ठीक है, समझना। तो देखो ये बच्चा क्या बोल रहा है कि हम लोग की छुट्टी कब खत्म हुई वो हमें समझा ही नहीं, हमें पता ही नहीं चला। ये लोग इतनी मस्ती कर रहे थे, इतने मज़े कर रहे थे कि इन लोग को पता ही नहीं चला कि इनकी गर्मी की छुट्टी, जो गर्मी का वैकेशन है, वो कब ख़त्म हो गया, समर वेकेशन। ओके, आम्ही परत गावी आलो। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि अब हम लोग फिर से अपने गांव आ गए। ये लोग मामा के घर गए थे घूमने के लिए, पूरी छुट्टी मज़े किया वहाँ पे, घूमे, खेत में गए, स्विमिंग किया उन लोगों ने, और जो आम का झाड़ है, आम का जो पेड़ है, उस पे से कच्चा आम और आधा पका हुआ आम तोड़ के खाए, और मामा की बैलगाड़ी के पे बैठ के हर जगह घूमे। ये सब करने के बाद जब इनकी गर्मियों की छुट्टी ख़त्म हुई, वो लोग वापस अपने घर पर आ गए। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा चैप्टर टू Majha Anubhav कंप्लीट होता है। आई होप आपको अच्छे से समझा होगा। अभी इसके अगले वीडियो में मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स दूंगा, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.